मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है। मैं बंदा क्यों बनूं, मुझे दास्तां बनना है। भाई ये जो दो लाइंस हैं ये saina के ट्रेलर की पहचान है, या फिर यूं कह लीजिए कि आने वाली बायोपिक saina nehwal पर जो बन रही है saina, उसकी पहचान है। ट्रेलर सामने आ गया है और रिएक्शन लेकर मैं सामने आ गया हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकुर, आप देख रहे हैं BollywoodSpy. मुझे फॉलो करने के लिए आप इंस्टाग्राम पर आ सकते हैं, यूजर नेम है R J Ankur underscore I G. 26 March को ये फिल्म saina रिलीज होने वाली है, लेकिन अभी ट्रेलर सामने आया है। parineeti chopra यहां पर saina nehwal का किरदार निभाते हुए नजर आएंगी और ट्रेलर जिस तरीके से शुरू होता है और जैसे खत्म होता है, शुरू से लेकर आखिर तक एक बात समझ में आती है कि saina nehwal की जिंदगी में उनकी मां का और उनके पिता का बहुत ही अहम योगदान है। स्पेशली उन, अगर उनकी माँ की बात करें तो जिस तरीके से ट्रेलर में दिखाया जा रहा है कि कैसे उनकी माँ ने हमेशा उनको सपोर्ट किया, हमेशा उनको एनकरेज किया, वो साफ-साफ ट्रेलर में नजर आ रहा है। और ट्रेलर इस तरीके से बता रहा है कि फिल्म की हीरोइन जहां saina nehwal तो रहेंगी ही रहेंगी, वहीं दूसरी तरफ फिल्म की हीरोइन उनकी माँ भी कहलाएंगी। जिस तरीके से ट्रेलर सामने आया है, दिखाई दे रहा है कि saina nehwal की पूरी कहानी को पिरो के रख दिया गया है एक फिल्म के अंदर, जहां पर उनके बचपन से लेकर उनके हाईएस्ट पीक पर, फिर उनके डाउनफॉल पर, फिर राइज पर, हर एक मुद्दे पर, हर एक सीन पर आपको कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा और कुछ ना कुछ बड़ा टेक अवे लेकर जाएंगे आप। क्योंकि saina nehwal एक छोटी सी बच्ची जो बड़े सपने देखती है, वो सारे बड़े सपने इस फिल्म में दिखाई जाएंगे, चाहे वो इंडियन सिंगल्स के फिनाले में जाकर खड़ा हो जाना हो सीधे सामने, या फिर हिंदुस्तान के लिए मेडल लेकर आना हो। दिखाया गया है कि किस तरीके से एक छोटी सी बच्ची के लिए उसकी माँ और उसके पिता सपने देखते हैं और वो भी सपनों को पाने के लिए आगे बढ़ती है और हिम्मत रखती है, आगे बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, कुछ अचीव करती है। फिर उसकी ज़िंदगी में एक कोच आते हैं जो उनके अंदर एक अलग तरीके की ऊर्जा भर देते हैं और कहीं ना कहीं एक कॉन्फिडेंस दे देते हैं कि हाँ, तुम भी वर्ल्ड की बेस्ट बैडमिंटन प्लेयर बन सकती हो। saina nehwal ऊंचाइयों पर पहुंचती हैं, जो कि ट्रेलर में दिखाया जा रहा है। फिर ये भी दिखाया गया है कि किस तरीके से उनको क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हिंदुस्तान ही क्या पूरे विश्व में एक खास बात रही है जनता की कि जब कोई ऊंचाइयों पर होता है तो तारीफें भी बहुत करते हैं, लेकिन जब कोई गिरता है तो क्रिटिसिज्म भी भर भर के मिलता है और उसी क्रिटिसिज्म का सामना saina nehwal को भी करना पड़ा, ये हम सब जानते हैं। लेकिन इस फिल्म में दिखाया जाएगा कि किस तरीके से saina nehwal उस क्रिटिसिज्म के दौर से गुजरी हैं, किस तरीके से अपने डाउनफॉल से गुजरी हैं और कैसे खुद को मजबूत रखा और कैसे फिर से आगे बढ़ी saina nehwal. और saina nehwal की पूरी जर्नी देखकर जितना मुझे लगता है कि मुझे ट्रेलर से गूज़बम्प्स आ गए तो आपको फिल्म से ज़रूर गूज़बम्प्स आएंगे। एक्टिंग की बात करें तो parineeti chopra बहुत डिफरेंट लग रही हैं। अभी तक आपने parineeti chopra को जिस तरीके से देखा है वैसी parineeti chopra आपको नजर नहीं आने वाली हैं इस फिल्म में। saina में बहुत ही काम किया हुआ लग रहा है, बहुत ही मेहनत की हुई उनकी एक्टिंग लग रही है और जिस तरीके से लुक जो अटायर है, जो पूरा का पूरा उन्होंने कॉपी किया है saina nehwal का, बहुत ही कमाल का किया है। तो कई मौक़ों पर आप भूल जाएंगे कि ये parineeti chopra है और आपको saina nehwal ही नजर आएंगी। तो मेरे हिसाब से ट्रेलर बहुत ही बेहतरीन है। अब इंतजार करते हैं कि फिल्म आएगी तो फिल्म क्या कमाल करके दिखाती है। लेकिन ये दो लाइंस आप याद रखिएगा, क्योंकि ये फिल्म ये दो लाइंस तो आपको सिखा कर जाएगी कि मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है, मैं बंदा क्यों बनूं, मुझे दास्तां बनना है। अभी के लिए इतना ही। मेरा नाम है अंकुर, आप देख रहे हैं BollywoodSpy.